हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rita's Tadka चैनल में। और आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ दही से बनने वाली बहुत ही टेस्टी स्वीट डिश, जिसे आप मिनटों में बना सकते हैं और उसका स्वाद इतना यमी है ना, आप एक बार बनाइए और खिलाइए, जिसको भी आप खिलाएँगे ना वो आपकी तारीफ़ करते नहीं हारेगा। इतनी टेस्टी लगती है ये खाने में और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो कभी भी कोई ख़ास मौका हो तो फटाफट से ट्राई करें ये नई रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हम लेंगे डेढ़ कप दही। तो ये मैंने गाढ़ा दही लिया है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लेना है आपको, या फिर आप यहाँ पे हंग कर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल हंग कर्ड जैसी ये दही है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो डेढ़ कप ले लेंगे, मैंने यहाँ पे मेजरिंग कप का यूज़ किया है। और अब दही को हम अच्छे से फेंट लेते हैं। ध्यान रखें दही एकदम फ्रेश होनी चाहिए, ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम इसे एकदम अच्छे से फेंट लेंगे, एकदम क्रीमी सी दही हो जाएगी, ये देख सकते हैं आप। अब इसमें हम डालेंगे बहुत ही थोड़ा सा काला नमक। तो काला नमक आपको इसमें ज़रूर ऐड करना है। वन फोर टीस्पून के करीब इसमें काला नमक डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और अब साथ में हम इसमें डाल देंगे मीठे के लिए, यहाँ पे मैंने ये मिल्क मेड लिया है जो कंडेंस मिल्क है, ये हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच। अगर आप यहाँ पे कंडेंस मिल्क नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पे पाउडर शुगर भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच इसमें मीठा डाला है। अब इसमें हम डाल देंगे केसर। तो केसर को मैंने पहले ही पानी में भिगो के रख रखा था, ये डाल देंगे। तो केसर आपको इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ही यूज़ करनी है, क्योंकि केसर से इसका कलर और टेस्ट दोनों ही चेंज हो जाएगा। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें, आप देख सकते हैं। और दही भी एकदम क्रीमी हो गई है। इसी तरीके की हमें दही चाहिए। अब इसमें हम बाकी सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता, थोड़ा सा बचा के रख लेंगे बाद के लिए। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बादाम। आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब इसमें हम डालेंगे फ्रूट्स। तो थोड़े से बारीक कटे हुए हम इसमें सेब डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बनाना डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें अंगूर डाल देंगे, काले वाले और जो ग्रीन वाले होते हैं वो दोनों। तो फ्रूट्स भी आप इसमें जो भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं और जो नहीं पसंद हो वो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़े से अनार के दाने इसमें डाल देंगे और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे ये दही की बहुत ही टेस्टी स्वीट डिश बन के रेडी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको और आपकी पूरी फैमिली को ये बहुत पसंद आएगी। बस अब इसे सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो फ्रिज में इसे ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही सर्व कर रही हूँ। तो कभी भी कोई ख़ास मौका हो और जल्दी से आपको कुछ बनाना हो और कुछ ना समझ में आए तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा अगर आपने ये रेसिपी ट्राई करी है तो आपको इसका टेस्ट कैसा लगा।
साथ ही में कमेंट करके बताइएगा आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।